नमस्कारन सद्गुरू शालिग्रा में खास तरहखा पत्थर होता है कहते हैं कि आप उसे एक अलग तरीके से प्रतिष्ठित कर सकते हैं और तांत्रिक प्रक्रियाओं में इस्तमाल कर सकते हैं क्या इसके कोई खास निर्देश होते हैं कि इस तरह की प्रक्रिया या प्रतिष्ठा के लिए हम कैसी सामगरी इस्तमाल कर सकते हैं और सालिग्राम की खासियत क्या है? सालिग्राम आम तोर पर जो आपको दुकानों में मिलता है वो जादा तर एक अंडे के आकार का पत्थर होता है जो बच्चे कंचे नहीं खरीद सकते थे वो नदियों से पत्थर उठा लेते थे और उनसे खेलते थे आप जानते हैं जो बच्चे कांच के कंचे नहीं खरीद सकते थे वो नदी पर जाते थे और गोल पत्थर उठा लेते थे और उनसे खेलने लगते थे और किसी ने इस साधारन खेल को एक बहुत गंभीर चीज बना दिया तो जादा तर साली ग्राम जो आप देखते हैं उनमें कोई खास गुन नहीं है वे बस सुन्दर पत्थर हैं मैं उमीद करता हूँ कि लोग नदियों से पत्थर बिनना बंद कर देंगे क्योंकि इस रफ्तार से जब हम कैलाश गए थे सभी एक पत्थर उठा लाना चाते थे मैंने कहा कि एक समय था जब लोग यहां से पैदल जाते थे तमिलनाडू से लोग कैलाश तक चल कर जाते थे अगर दस लोग जाते थे तो सिर्फ दो ही लोटते थे उस समय उन लोगों का दो छोटे पत्थर लाना ठीक था क्योंकि वैसे भी वे इतना बड़ा पत्थर उठा कर वापस पूरे रास्ते नहीं चल सकते थे वे दो पत्थर उन आठ लोगों की याद में लाते थे जिन्हें वे वहीं पीछे छोड़ाये थे ये ठीक था आज कल आप गाड़ियों में बड़े आराम से जाते हैं और आप जोले भर कर पत्थर घर ले आना चाहते हैं इस रफतार से मैं उन्हें बता रहा था कि अगर ऐसा होता रहा तो कुछ सालों में पूरा कैलाश परवती तमिलनाडू में होगा हम टुकडा टुकडा करके पूरा पहाड ही ला रहे हैं जितनी तादात में लोग जा रहे हैं और हम भी हजारों लोगों को ले जाने की योजना बना रहे हैं तो कृप्या कैलाश के पत्थरों को कैलाश पर ही छोड़ दीजे या आपके किसी काम के नहीं है आप पानी लेकर आना चाहते हैं वो ठीक है पानी आपकी इजासत के बिना एक जगह से दूसरी जगह जाता है लेकिन पत्थर अब भी कहीं नहीं जाते तो ये पत्थर जहां से भी हैं गंगा यमुना जहां से भी अगर आपने उन्हें उठाया है तो कृप्या उन्हें वापस लेकर जाएं और उसी नदी में डाल दे क्योंकि अगर उस नदी में जीवन को बसना है तो ये सब चीज़ें जरूरी है सालिग्राम एक खास किस्म का पत्थर है जिसका मिलना बहुत ही ज़ादा दुरलब है आम तोर पर समुद्र में मिलने वाली रत्न जियोती सालिग्राम की तरह बेची जाती है किसी भी पत्थर के टुकडे को सालिग्राम कहकर बेचा जा रहा है वो सालिग्राम नहीं है या लोग उन्हें कई तरह की राल में ढाल कर बेच रहे हैं पक्की बात है कि वो सालिग्राम नहीं है सालिग्राम एक दुरलब पत्थर है जो जो करोडों में एक होता है अगर आपको मिल जाता है तो अगर आप उसे उठा भी लेते हैं तो आपको अंतर पता नहीं चलेगा जब तक कि आप एक खास किस्म के विक्ती ना हो और अगर आपको एक असली सालिग्राम मिल जाता है अगर आप एक असली सालिगराम उठा लेते हैं, तब आप वाकई मुसीबत में पढ़ जाएंगे, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि उसे संभालना कैसे है, वरना आप बहुत परिशानी में पढ़ जाएंगे. ये आपका जीवन बना भी सकता है, अगर आपको पता है इसे इस्तमाल कैसे करना है, ये एक महान खजाना है, अगर आपको इस्तमाल पता है, वरना ये विनाशकारी हो सकता है, अगर आपको नहीं पता. जो लोग पारिवारिक जीवन में रहते हैं साधारन जीवन, बिना परियाब तनुशासन, एक आगरता, जागरुकता के उन्हें अपने घर में कभी सालिगराम नहीं रखना चाहिए अगर वो रखते हैं, तो उन्हें जबरदस्त अशान्ती से गुजरना पड़ सकता है हमने ऐसे परिवार देखे हैं, करीब दो-तीन पिढ़ियों पहले उनकी दादी, दादा या कोई एक सालिगराम ले आया उन्होंने इस से अपना जीवन बना लिया लेकिन उनके मरने के बाद अगली पिढ़ी को नहीं पता था कि कैसे रखना है, और ऐसे परिवार ऐसी मुश्किलों और दहशत से गुजरते हैं जो कलपना से परे हैं, क्योंकि उन्हें ये पता नहीं होता कि वो उर्जा कैसे संबालें, ये ऐसा है कि जैसे आपके पास एक पावर हाउस है, आपके घर में एक उर्जा पैदा करने का शुरोत है और आपको उर्जा को संभाला नहीं आता, तो आप लगतार परिशानी में रहेंगे, है न? आप जो भी छुएंगे, आप परिशानी में आ जाएंगे तो ये बस वैसा ही है, ये जबरदस्थ उर्जा का भंडार है ये एक छोटे ब्रहमांड की तरह है ये अपनी ही तरह का एक सुक्ष्म ब्रहमांड है क्योंकि इसमें वैसी ही उर्जा रहती है, जैसे कि ब्रहमांड के बड़े रूप में होती है तो ये चीज़ें जैसे एक मुखी खोजना, सालिग्राम ढूनना कृपया ये चीज़ें छोड़ दीजे ये कोई असली आध्यात्मिक प्रक्रिया नहीं है ये बस निशानिया इकठा करना है आप जहां भी जाते हैं वहां से कुछ उठा लाना चाहते हैं ये सोचते हैं कि ये पवित्र है, वो पवित्र है हर कोई एक मुखी चाहता है जबकि आपके खुद के कई मुख हैं जब आपके कई चेहरे हों और आप एक मुखी पहनें तो आप परिशानी को बुलावा दे रहे हैं जब आपका जीवन बस एक लक्षपर केंद्रित है, तब उससे पहनते हैं, तो ये बहुत अच्छा है, आपका जीवन अलग-अलग दिशाओं में जा रहा है, आप अनेक किरदार निभा रहे हैं, आपके जीवन में आने वाले अलग-अलग लोगों के लिए आपके अलग-अ सकते हैं, ये वो करते हैं, बजाए इसके कि आप इन दुरलब चीज़ों को नदी में, पेड़ पर या कहीं और खोशते फिरें, उन्हें छोड़ दीजिए, अगर आप ऐसी चीज़ों के लाइक हैं, तो वो किसी न किसी तरह आपको मिल जाएगी, लेकिन मुझे नहीं लग किसी मותרते हैं, आपको मुझे मादाए जाम जापको में, अगर हैं तरह दोते हैं अगरेंदीत स्वेक्द